बांस का नाम तो सबने सुना है, लेकिन बहुत कम लोगों को ये पता होगा कि बांस को खाया भी जाता है। आप जो लंबे लंबे बांस देखते हैं, उस बांस के औषध गुण अनगिनत हैं, जिससे कई लोग अनजान हैं। शायद आप सोच रहे होंगे, इतने सख्त बांस का इस्तेमाल स्वस्थ रखने के लिए कैसे किया जा सकता है। दरअसल में बांस का सख्त भाग नहीं, बल्कि इसकी पोपलों का उपयोग खाने के लिए किया जाता है। सदियों से औषधि के रूप में इसे इस्तेमाल किया जा रहा है। इन बांस के पोपलों को इंग्लिश में bamboo shoots कहा जाता है। यह कई सारे औषधि गुणों के साथ पौष्टिक तत्वों से भरपूर होता है। हम बता ही चुके हैं कि बांस के औषध गुण अनगिनत हैं। डायरिया से राहत दिलाना, त्वचा संबंधी समस्याएं और कान दर्द को कम करना शामिल है। बस ध्यान दें, बांस की पोपलों को किसी गंभीर बीमारी का इलाज नहीं समझना चाहिए। दरअसल इसमें glycoside, nucleus enzyme, betaine, cyanogen chemical compound होते हैं, जो दस्त के उपचार में सहायक होते हैं। एक रिसर्च पेपर के मुताबिक सांस संबंधी परेशानियों को दूर करने के लिए भी बांस की पोपलों का इस्तेमाल किया जाता है। बांस की पोपलों का काढ़ा बनाकर शहद के साथ पीने से श्वसन संबंधी समस्याओं में राहत मिल सकता है। दोस्तों, हम आपको बता दें, अगर मौसम के बदलने के साथ हर बार कफ की समस्या हो जाती है तो इसके लिए बांस के पोपलों का उपयोग किया जा सकता है। खांसी से आराम पाने के लिए bamboo shoots का जूस बनाकर सेवन करने से जल्दी आराम मिल सकता है। बांस खाने के फायदे में डायबिटीज नियंत्रण भी शामिल है। अध्ययनों से ये पता चलता है कि बांस में मौजूद घुलनशील डाइटरी फाइबर मधुमेह को नियंत्रित करने में सहायक हो सकता है। फाइबर शरीर में कार्बोहाइड्रेट के ब्रेकडाउन और शुगर के अवशोषण को धीमा करता है, जिससे डायबिटीज को नियंत्रित किया जा सकता है। बांस के पोपले पीरियड्स की परेशानियों के लिए भी फायदेमंद हैं। मासिक धर्म चक्र या पीरियड की समस्या से हर महिला को जूझना पड़ता है। किसी का मासिक धर्म चक्र अनियमित होता है तो किसी का हद से ज़्यादा दर्द होता है। बताया जाता है कि बांस की पोपलों को पीरियड में रेगुलेट करने में मदद कर सकता है। दोस्तों, ये बुखार में भी फायदेमंद है।
दोस्तों, इस तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।